Franklin भैया चलो, पुलिस वाले अंकल आपको बुला रहे हैं।
गाइस यार पुलिस मेरे घर के बाहर क्या कर रही है यार? मैंने हाल फिलहाल में कोई रॉबरी भी नहीं की, ना मैंने कोई गाड़ी स्टील की है।
फ्रैंकलिन भैया वो यार आपको पकड़ने नहीं आए, वो बोल रहे हैं घर के मालिक को बुलाओ, कुछ बात करनी है।
एक्चुअली में गाइस अगर ऐसी बात है ना तो मैं बाहर जाके देखता हूँ, बट यार मुझे ना काफ़ी ज़्यादा डर लग रहा है। अगर मैं फंस गया शिनचैन तो तुम लोगों को कौन रखेगा?
फ्रैंकलिन भैया आपके साथ साथ हम भी जेल चल देंगे यार।
शिनचैन तभी तो मैं कह रहा हूँ कि कोई ज़रूरी थोड़ी है। गाइस एक काम करते हैं, हम पीछे वाले रास्ते से भाग जाते हैं।
फ्रैंकलिन भैया वो आपको पकड़ने नहीं आए, वो अकेले अंकल हैं और कोई नहीं है उनके साथ।
अच्छा ऐसी बात है क्या? गाइस मुझे लगता है ज़्यादा बड़ा मैटर नहीं है, पर एक बार मुझे जाके बात करनी चाहिए, आखिर मेरे घर के बाहर पुलिस क्यों आई है?
फ्रैंकलिन भैया तभी तो मैं बोल रहा हूँ जाके बात करो।
अरे कोई घर में है? अरे कोई घर में है, मेरी बात सुनो। अबे यार ये देखो गाइस, पुलिस तो मेरे गेट के बिल्कुल सामने है। अरे कोई है, जल्दी आओ, अरे जल्दी आओ वरना मैं अंदर आता हूँ। वेट वेट वेट, इसके अंदर आने से पहले गाइस एक काम करता हूँ, मैं ही जाता हूँ, वो भी बिना डरे। गाइस चलो एक दो तीन। आ, क्या हुआ ऑफिसर, आप मेरे घर के बाहर क्या कर रहे हो? और कितने देर से बोल रहा हूँ तुम्हें सुनाई नहीं देता। अच्छा सॉरी सॉरी ऑफिसर, मैं थोड़ा सा काम कर रहा था। अच्छा तुम जो भी कर रहे हो मुझे उससे कोई मतलब नहीं है, पर मैं आप सभी को बता दूं लॉस सैंटोस में खतरा आ गया है।
खतरा? कैसा खतरा अंकल? लॉस सैंटोस में कैसा खतरा आ गया जल्दी बताओ।
और बच्चे बता रहा हूँ बता रहा हूँ, खतरा तो नहीं आया है पर खतरा आ सकता है। लॉस सैंटोस में मिला है हमें एक हॉन्टेड हाउस जो कि काफी ज्यादा डेंजर है।
अरे फ्रैंकलिन भैया मैंने ये चीज न्यूज में देखी थी।
अच्छा बच्चे तुमने देखी थी? गुड गुड गुड, न्यूज देखते हो, अच्छी बात है।
अंकल वो जगह तो मुझे पता है,
पर बच्चे जाना मत, काफी ज्यादा डेंजरस इलाका है वो, और वहाँ पे अभी पुलिस भी पहरा दे रही है, इसलिए आप लोग ध्यान रखना। और मेरा काम था बताना कि उस हॉन्टेड हाउस के बगल में बिल्कुल भी मत जाना, वरना तुम्हारी जान को खतरा हो सकता है, समझ गए?
गाइस यार ये कैसी बात हुई? अरे भूत भूत नहीं होते। अरे फ्रैंकलिन भैया होते हैं यार, उस वीडियो में मैंने देखा था एक परछाई दिखी थी।
बच्चे हो, हाँ हाँ होते हैं, अभी भूत भूत मत करो वरना मुझे डर लगना शुरू हो जाएगा, वैसे भी मैं बड़ा डरपोक हूँ। तो फिर आप पुलिस ऑफिसर कैसे बन गए? अरे भूतों से लड़ने के लिए थोड़ी है हम लोग, हम तो लोगों की मदद करने के लिए हैं। चलो मेरा काम तो तुम्हें बताना, अब मैंने तुमको बता दिया है।
ठीक है ऑफिसर, हम लोग इस बात का ध्यान रखेंगे। चॉप और शिनचैन तुम दोनों ने भी ध्यान से सुन लिया ना? फ्रैंकलिन भैया मैंने सुन लिया, लेकिन गाइस मेरा दिमाग थोड़ा घूम रहा है।
और बच्चे चलो मैं चलता हूँ, और आप लोग अपना ध्यान रखना, और जब मैं आता हूँ तो जल्दी आया करो गेट पे। चलो दोस्तों मुझे और भी लोगों को बताना है कि हॉन्टेड हाउस मिला है लॉस सैंटोस में, कृपया करके वहाँ ना जाएं क्योंकि काफ़ी ज़्यादा खतरनाक हो सकता है ये चीज़। चलो अभी मुझे यहाँ से और कहीं जाना होगा।
शिनचैन तू थोड़ा सा पागल है क्या? तू क्या बातें कर रहा है वहां जाने की? फ्रैंकलिन भैया चलो ना, चौपर में तो रेडी हैं। अरे आप डरपोक हो क्या है?
डरपोक नहीं हूँ मैं। गाइस यार उस जगह में जाने को मना किया है तो हम लोग आखिर में क्यों जाएं?
फ्रैंकलिन भैया डरपोक हैं, फ्रैंकलिन भैया डरपोक हैं, फ्रैंकलिन भैया डरपोक हैं।
शिनचैन मैं सच बता रहा हूँ, मैं डरपोक नहीं हूँ। डरपोक डरपोक डरपोक। अरे गाइस आप लोग कमेंट में लिख दो फ्रैंकलिन भैया डरपोक। अरे यार मैं डरपोक नहीं हूँ, कितने बार बोलूँ? तो आप जा क्यों नहीं रहे?
क्योंकि शिनचैन वहां पे जाने को मना कर रखा है यार, समझा कर।
फ्रैंकलिन भैया डरपोक हो, मुझे पता चल गया है। दोस्तों मैंने आज तक इतना डरपोक इंसान अपनी पूरी जिंदगी में नहीं देखा है।
शिनचैन मैं एक शर्त पे जाऊंगा, अगर तूने वीडियो को लाइक करवा दिया और चैनल को सब्सक्राइब करवा दिया तो पक्का जाऊंगा।
अच्छा इतनी सी बात, गाइज आप लोग प्लीज लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो।
सब्सक्राइब कर दिया क्या? रुक जा चेक करने दे। वेट, आप लोगों ने तो लाइक और सब्सक्राइब कर दिया। गाइस आप लोग तो काफी अमेजिंग हो। चल शिनचैन बैठ जा। लेकिन यार हम लोग जाएंगे कहाँ, और वो लोकेशन तो मुझे पता भी नहीं है।
फ्रैंकलिन भैया मुझे सब कुछ पता है यार।
अरे हाँ फ्रैंकलिन भैया हम लोगों को पता है, आप चलो तो सही। पर गाइस मैं ये सोच रहा हूँ, पुलिस वालों ने मना किया यार, वो हॉन्टेड हाउस भी है। एंड गाइस न्यूज़ में आया था कि वहाँ पे एक परछाई भी दिखी थी। पर शिनचैन क्यों जाना यार, अभी भी वक्त है, हम लोग गाड़ी मोड़ लेते हैं।
फ्रैंकलिन भैया जो डर गया समझो मर गया।
अबे यार मेरे को मरना मंजूर है, बट गाइस भूत से मिलना नहीं।
फ्रैंकलिन भैया डर क्यों रहे हो यार? गाइस मैं हूँ तो। गाइस एक काम करते हैं, क्यों ना हम लोग वहाँ पे चार्ली चार्ली खेले।
क्या Charlie Charlie? Wait wait wait, ये कौन सा गेम है यार, मैंने पहले भी सुना है।
फ्रैंकलिन भैया चार्ली चार्ली एक गोस्ट गेम है और उस भूत को बुलाने के लिए एक यही आइडिया है यार।
अगर तेरे को भूत से मिलना क्यों, तू पागल है क्या?
फ्रैंकलिन भैया मुझे ये चेक करना है ये गेम रियल है या फेक।
गाइस यार अभी ना मैं ये सोच रहा हूँ कि यार हम लोग तीनों अकेले क्यों जाएं, एक काम करते हैं किसी को अपने साथ लेके चलते हैं ना।
फ्रैंकलिन भैया अभी सब लोग बिजी हैं, लेकिन एक काम करते हैं, हम लोग ले सकते हैं अपने साथ किसको, गाड़ी को रोको, तभी मेरा दिमाग काम करेगा यार।
वेट वेट वेट, गाड़ी को रोक देता हूँ। गाइस ऐसा कौन है जो हमारी मदद कर सकता है या जो हमारे साथ जा सकता है? मेरे ख्याल से यार ऐसा कौन है?
फ्रैंकलिन भैया आयरन मैन।
वेट, बिल्कुल सही बोला शिनचैन। गाइस आयरन मैन है ना, इन चीज़ों में काफ़ी इन्वॉल्व होता है, तो काम करते हैं फटाफट जाते हैं स्टार्क मैंसन, आयरन मैन को उठाते हैं एंड शिनचैन। पर भाई मैं नहीं खेलने वाला ये। फ्रैंकलिन भैया फिर देरी किस बात की, चलो हम लोग आयरन मैन भैया के पास चलते हैं। ठीक है गाइस मुझे लगता है ना आयरन मैन ही है जो इन चीज़ों में काफ़ी ज़्यादा इन्वॉल्व होगा। एंड यार वो इन चीज़ों में इंटरेस्टेड भी है। वो मेरे को कुछ दिन पहले भी कह रहा था कि उसने भूत देखा है।
फ्रैंकलिन भैया चलो आयरन मैन भैया के पास। गाइस कोई तो है जो डरपोक नहीं है फ्रैंकलिन भैया की तरह।
वेट वेट वेट, अगर तूने एक बार भी मुझे डरपोक बोला ना शिनचैन तो देख लियो। गाइस मुझे डर लगता है तो मैं क्या करूं यार, थोड़ा बहुत तो डर सबको लगता है ना शिनचैन।
फ्रैंकलिन भैया पर मुझे लगता है आप कुछ ज़्यादा ही डरते हो यार।
गाइस यार आप लोग सच बताना आपको गोस्ट से डर लगता है या नहीं। एंड इस वीडियो में आप लोग देखने वाले हो कि शिनचैन खेलेगा चार्ली चार्ली।
फ्रैंकलिन भैया आप भी खेलोगे?
नहीं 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 गाइस चाहे कुछ भी हो जाए मैं ना चार्ली चार्ली गेम नहीं खेलने वाला, क्योंकि मेरी काफ़ी ज़्यादा हालत ख़राब होती है। तो चलो फटाफट चलते हैं यहाँ से आयरन मैन के घर एंड उसके बाद आयरन मैन को यार कन्विंस करते हैं कि वो भी हमारे साथ चार्ली चार्ली गेम खेले। लेट्स गो गाइस, अभी हम लोग पहुंचने वाले हैं आयरन मैन के घर। बट शिनचैन तुझे क्या लगता है आयरन मैन घर में नहीं हुआ तो हम लोग क्या करेंगे?
फ्रैंकलिन भैया फिर आप मैं और चॉप चलेंगे।
नहीं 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 गाइस, अगर आयरन मैन घर में नहीं हुआ तो भाई मैं तो नहीं जाने वाला, क्योंकि यार ये काफ़ी ज़्यादा रिस्क वाला काम हो सकता है शिनचैन। क्योंकि गाइस आपको तो पता ही है आयरन मैन थोड़ा पावरफुल है एंड उसको बहुत सारी नॉलेज है एंड वो सुपर हीरो भी है, तो अगर वो हमारे साथ जाएगा तो कुछ ना कुछ तो हेल्प होगी ना।
हाँ वो बात तो है, पर दोस्तों आपको तो पता ही है कि हम लोग डरते नहीं हैं, चाहे कुछ भी हो जाए, मैं तो अकेले भी चले जाऊंगा।
वेट वेट वेट, मुझे पता है गाइस शिनचैन कितना अकेले जाएगा, रास्ते में तो इसकी यार पैंट गीली हो जाएगी।
क्या बोला, पैंट गीली हो जाएगी? अरे यार थोड़ा तो शर्म करो, पैंट गीली हो जाएगी। गाइस देख लो ये तो मुझे चिढ़ा रहे हैं, डरपोक।
डरपोक? फिर तूने डरपोक बोला?
अरे फिर आपने मुझे क्यों चिढ़ाया?
बस भी करो, हम लोग घूमने जा रहे हैं कि लड़ाई करने? ठीक है यार चॉप, गाइस चॉप ना काफ़ी ज़्यादा समझदार है एंड मैं चॉप की बात मान लेता हूँ। चल चॉप, तूने काफ़ी अच्छी बात बोली, तो लेट्स गो गाइस। चलो स्टार्क मैंशन लगभग हम लोग पहुंचने वाले हैं एंड उसके बाद आयरन मैन को अपने साथ जाने के लिए कन्विंस करते हैं। तो गाइस क्योंकि यार मेरे को सच में ना गोस्ट से ना काफ़ी ज़्यादा डर लगता है एंड ये तो कह रहा है चार्ली चार्ली गेम खेलेगा।
फ्रैंकल भैया आपको मैं बता दूं, मैंने अपने साथ पेन और कॉपी दोनों रख लिया है।
शिनचैन तुझे पता है वो गेम कैसे खेलते हैं?
फ्रैंकल भैया पता है, लेकिन मैं आपको अभी नहीं बताऊंगा, जब खेलूंगा तब देखना।
ठीक है शिनचैन तू उधर जा कहाँ रहा है?
अरे मुझे थोड़ी सुसु लग रही है यार।
अरे यार गाइस गोस्ट देखने से पहले इसकी सुसु आ गई।
अरे नेचुरली आ रही है।
चलो गाइस यार शिनचैन को छोड़ो, सामने अपना टोनी स्टार्क। और कैसे हो भाई?
अरे मैं बहुत अच्छा हूँ, बहुत दिनों बाद आए।
मैं नहीं आया, मुझे लाया गया है, शिनचैन मुझे लेके आया है। और शिनचैन कह रहा है कि आप उसका साथ दोगे।
अरे किस चीज में लेकिन शिनचैन बताओ किस चीज में? अरे मैं कह रहा हूँ आप मेरे साथ चार्ली चार्ली गेम खेलोगे? अरे जरूर, चार्ली चार्ली गेम तो बहुत अच्छा लगता है खेलने में, मैं तुम्हारे साथ जरूर दूंगा। वाह आयरन मैन भैया आप तो बिल्कुल डरपोक नहीं हो। गाइस देखा आयरन मैन भैया तो मान गए। अरे ठीक है चलो चलो, लेकिन खेलना कहाँ है ये बताओ, और सारा सामान भी ले लेते हैं।
ठीक है गाइस अभी ना हम इनके घर से टॉर्च ले लेते हैं एंड बहुत सारी चीजें जो कि हॉन्टेड हाउस के पास काफी ज्यादा जरूरी होगी। तो लेट्स गो, फटाफट चलते हैं यहाँ से। सारा सामान रख के आना तुम दोनों, ठीक है?
अरे हाँ हाँ आयरन मैन भैया आपके घर में तो सारा सामान होगा ना? अरे हाँ हाँ मेरे घर में सारा सामान है, तुम टेंशन मत लो।
गाइस चलो अभी ये दोनों पूरा रेडी होके आते हैं। फिलहाल तुम दोनों ने सारा सामान रख लेना डिक्की में।
अरे हाँ यार हम लोगों की जेब में सारा सामान है, डिक्की में सारा सामान है, खाने पीने का भी है।
वेट यार खाना पीना तो नहीं खाऊंगा गाइस। चलो वैसे मैं कह रहा हूँ अभी भी हम लोग प्लान चेंज कर सकते हैं, मैं कहूँ तो कहीं और घूमने चलते हैं।
अरे गोस्ट घर, गोस्ट घर, चाहे कुछ भी हो जाए मुझे हॉन्टेड हाउस देखना है, देखना है, देखना है।
यार शिनचैन गाइस चलो अगर शिनचैन को भूत ने पकड़ लिया ना तो शिनचैन देख लियो, मैं तुझे नहीं बचा पाऊंगा, क्योंकि यार घोस्ट से ना मैं काफी ज्यादा डरता हूँ।
अरे मैं हूँ ना, मैं बचा लूंगा, तुम इतना क्यों टेंशन ले रहे हो फ्रैंकलिन? वैसे आपको पता है चार्ली चार्ली कैसे खेलते हैं? अरे हाँ मुझे पता है, मैंने बहुत बार खेला है। अच्छा कितने बार खेला है? अरे बहुत बार याद भी नहीं है। अच्छा आप मुझे बताओगे वो गेम कैसे खेलते हैं? अरे बहुत लंबी स्टोरी है और ऊपर से काफ़ी ज़्यादा पीछे जाना पड़ेगा, लेकिन मैं तुमको अच्छे से बताता हूँ। हमें एक बुक लेनी पड़ेगी और उसमें यस और नो लिखना पड़ेगा डायगोनल साइड में, एंड उसके बाद उसके ऊपर दो पेंसिल रखना पड़ेगा एक दूसरे के ऊपर। एंड जब हम लोग उसको बोलेंगे चार्ली चार्ली
Then देखेंगे कि हम लोगों की पेन घूमी। अच्छा ऐसी बात है। आयरन मैन सच में ऐसा होता था क्या? ऐसा हुआ भी है तुम्हारे साथ?
अरे हाँ हाँ, कितने बार बताऊं, मैंने चार्ली चार्ली को देखा भी है।
वेट यार गाइस अगर ऐसी बात है तो एक काम करते हैं, प्लान अभी भी हम लोग छोड़ देते हैं। अरे यार बस वो हॉन्टेड हाउस आने वाला है, जल्दी चलो। गाइस यार रात होने वाली है एंड ये लोग हॉन्टेड हाउस लेके जा रहे हैं मुझे। अगर तुम लोगों को प्लान चेंज करना है तो अभी भी कर लो। गाइस यार मेरे को तो काफ़ी ज़्यादा डर लग रहा है, बट अब कर भी क्या सकते हैं, तो चलो चलते हैं चुपचाप से। एंड रात भी काफ़ी ज़्यादा होने वाली है। Franklin bhaiya समझो आपके सामने कोई गोस्ट आ जाए तो। अबे तूने गोस्ट बोला गाइस, जैसे इसने गोस्ट बोला मैंने अपनी गाड़ी की लाइट चालू कर ली। मुझे ना काफ़ी ज़्यादा डर लगता है। एंड गाइस ये वही एरिया है जहाँ पे ना लॉस सैंटोस की पुलिस को हॉन्टेड हाउस मिला है। एंड सुनने में आया है, वेट यहाँ तो पुलिस की कार्स है। गाइस यार यहाँ तो पुलिस की कार्स है एंड पुलिस भी है। Franklin bhaiya है, ये तो दिक्कत वाली बात हो गई यार। गाइस यार दिक्कत वाली बात तो है, बट गाइस हम लोग को हॉन्टेड हाउस जाना है तो वहाँ पे जाने के बहुत रास्ते होंगे। पर वेट वेट एक काम करता हूँ, गाड़ी को घुमाता हूँ। एंड गाइस लोकेशन के हिसाब से ना हमें उस साइड जाना है, तो जाने के तो काफ़ी रास्ते हैं।
अरे चुपचाप से चलो, ज़्यादा बातें मत करो। अगर पुलिस वालों ने हमारी आवाज़ें सुन ली ना, वो हमें पकड़ने आ जाएंगे।
अच्छा ऐसी बात है क्या है? Franklin bhaiya जल्दी चले हॉन्टेड हाउस। गाइस आखिर में मैं भी तो देखूं कहाँ है ये भूत। Franklin bhaiya आपको डर नहीं लग रहा क्या है? शिनचैन डर सच में लग रहा है पर इतना ज़्यादा नहीं। गाइस बी ब्रेव, मुझे हार नहीं माननी, मुझे नहीं डरना, नहीं होता भूत भूत। चल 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 गाइस बी ब्रेव, गाइस मुझे हार नहीं मानना। Franklin bhaiya भूत कहाँ कहाँ कहाँ, ओ भूत उल्लू बनाया बड़ा मजा आया। शिनचैन मजाक मत कर यार। गाइस इतनी रात हो रही है और ये शिनचैन ना मजाक करने पे तुला है। सो गाइस फाइनली हम लोग पहुंचने वाले हैं हॉन्टेड हाउस के पास। Franklin bhaiya आराम से।
अरे तुम लोग दोनों डरो मत यार, मैं तुम्हारे साथ हूँ।
ठीक है।
और फ्रैंकलिन शिनचैन तुम लोगों को बता दूं, चार्ली चार्ली गेम एक बार स्टार्ट होगा तो उसमें घंटों लग जाएंगे और गेम में से उठना नहीं है। जो गेम में से उठेगा वो समझो ढेर हो जाएगा।
अच्छा गेम में बैठे रहना है?
हाँ गेम में बैठे रहना है, गेम छोड़ के नहीं जाना, समझ गए?
ठीक है। वैसे भी गाइस रात को काम ही क्या है, सोना खाना और क्या। चलो चार्ली चार्ली खेलेंगे। गाइस इस जगह की हालत देखो आप लोग, ये जगह वही है क्या? अरे नहीं, हॉन्टेड हाउस आगे है थोड़ा। वेट, जब गाइस इस जगह की ऐसी हालत है तो हॉन्टेड हाउस की कैसी हालत होगी?
अरे चलो चलो, मैंने भी कल के न्यूज़ में देखा है कि पता चला है हॉन्टेड हाउस के पास किसी भूत की परछाई दिखी है।
हाँ मैंने भी यही देखा था, आपने देखा था वो ब्लैक ब्लैक सा शैडो?
अरे हाँ हाँ आराम से, कुछ ना कुछ तो यहाँ गड़बड़ मुझे लग रहा है। फिलहाल तो दोस्तों मैं भी लेके आया हूँ एक डिटेक्टर जो कि पता लगाता है कि यहाँ पे पॉजिटिव एनर्जी है या नेगेटिव एनर्जी, और अगर यहाँ पे हमें नेगेटिव एनर्जी दिख गई तो समझो यहाँ कुछ तो गड़बड़ है।
वेट यार तुम मुझे इतना मत डराओ। गाइस वैसे आप सभी को तो पता चल गया होगा कि मैं घोस्ट से काफ़ी ज़्यादा डरता हूँ। एंड सामने हमारे एबंडेंट सा हाउस जिसको लॉस सैंटोस की पुलिस कह रही थी हॉन्टेड हाउस। फ्रैंकलिन भैया आपका स्वागत है हमारे हॉन्टेड हाउस में। हमारा नहीं है शिनचैन, हमारा नहीं है। फ्रैंकलिन भैया चलो मैं और आयरन मैन भैया तो सेटअप करते हैं चार्ली चार्ली गेम का।
अरे हाँ हाँ चलो चलो लाओ सारा सामान, कोई दिक्कत नहीं है, डरते थोड़ी हैं हम लोग।
वेट यार, ये देखो घर, घर के पास गाइस अजीब सी वाइब आ रही है, थोड़ा सा एबनॉर्मल सा लग रहा है सब कुछ। अरे यार फ्रैंकलिन भैया आपको खुद लग रहा है, डरो मत। गाइस यार मैं सच बताऊँ ना, मुझे तो डर लग रहा है। अरे फ्रैंकलिन भैया आप क्यों इतना डर रहे हो? गाइस मैं तो यहाँ अकेले रात भर रुक जाऊँ। ठीक है शिनचैन। गाइस यार शिनचैन बड़ी हुए पर मैं नहीं।
अरे अरे सारा सामान लाओ, ये देखो मेटल डिटेक्टर है। फिलहाल यहाँ पे कोई भी एनर्जी नहीं शो हो रही, यहाँ तक कि यहाँ पे कोई जानवर है ये भी शो नहीं हो रहा।
वेट यार, चलो आप लोग अपना चार्ली चार्ली गेम स्टार्ट करो और मैं भी तो देखूं कि गाइस चार्ली चार्ली गेम आखिर में ये लोग खेलते कैसे हैं।
अरे अभी देखना पता चल जाएगा।
अरे यार ये सब चीज़ें काफ़ी ज़्यादा खतरनाक लग रही हैं मुझे।
वही तो खतरनाक है, पर तुम लोगों के लिए, मेरे लिए नहीं।
तो गेम शुरू किया जाए।
अरे हाँ हाँ गेम शुरू करते हैं।
तो गाइज चलो शुरू करते हैं। सामने है हमारे कॉपी पेन और यहाँ लिखा है यस यस नो नो। अगर यस आया मतलब चार्ली यहाँ पे है, नो आया मतलब चार्ली यहाँ नहीं है। तो गाइज स्टार्ट करें।
अरे बोलो शिनचैन, डर क्यों रहे हो? मैंने जो सिखाया तुम्हें।
ठीक है, Charlie Charlie are you there? ए ये पेन देखो यस में हो गया है। अबे यार ये सब सारी फेक चीजें हैं गाइस। यस में हो गया इसका मतलब ये थोड़ी कि चार्ली यहाँ पे होगा। ट्रायंगल भैया वो वहाँ, वहाँ पे कुछ हिला। वेट चॉप, क्या क्या कहाँ पे? अरे वो नदी के साइड में कुछ देखा मैंने। वेट यार कहाँ पे यार, यहाँ तो सब कुछ सिंपल लग रहा है गाइस, सिंपल सा प्यारा सा नदी जा रहा है। Charlie Charlie can we be friends? Guys यार ये क्या खेल रहा है शिनचैन? अरे देखो देखो यस हुआ यस हुआ। वाओ यार ये लोग क्या खेल रहे हैं। गाइस मुझे लगता है ना ये सारा हवा का चक्कर है। मतलब यार गाइस इतना बड़ा जंगल है, हवा भी तेज चल रही है, पानी की लहरें चल रही हैं, इसलिए ना बार बार यस या नो हो रहा होगा। और गाइस चार्ली चार्ली गेम मुझे फेक लग रहा है। एंड गाइस आप लोग ट्राई मत करना क्योंकि यार मुझे भी ना थोड़ा डर लगता है। तो आप लोग तो फिर भी छोटे हो गाइस, आप लोग ये सब ट्राई मत करना। शिनचैन और आयरन मैन तो पागल हैं। चलो आराम। वेट ये, ये कौन है गाइस? ये कौन आ गया अचानक से सामने? अरे कौन हो भाई? वेट आखिर में ये कौन है यार? अरे भाई इधर तो देखो कौन है यार। अरे कौन हो भाई? हेलो कौन आ गया? शिनचैन। वेट अरे कौन हो भाई? वो बे ये, ये क्या? अबे भाई साहब ओ पकड़ लियो। ओ, ओ, ओ भाई ये, ये क्या? अबे कौन है तू? ओ यार गाइस इसने पकड़ लिया। शिनचैन शिनचैन बचा, Shinchan. Charlie Charlie are you there? Charlie Charlie. अबे यार इसकी चार्ली चार्ली खत्म नहीं हो रही। शिनचैन शिनचैन मेरी बात सुन शिनचैन। अरे यार इन लोगों के पास मेरी आवाज़ क्यों नहीं जा रही? गाइस मैं तो इतना तेज चिल्ला रहा हूँ पूरा लॉस सैंटोस जग जाए, पूरा गांव जग जाए। शिनचैन आयरन मैन चॉप कोई बचाओ। गाइस ये लोग मुझे सुन क्यों नहीं पा रहे?
अबे यार ये क्या हो रहा है गाइस, मैंने इनको बोला था। ओ भाई छोड़ छोड़ छोड़, वेट वेट गाइस मेरा हाथ छूट रहा है, छोड़ हाथ मेरा, गंदे मॉन्स्टर कौन है तू? चार्ली चार्ली तू ये क्या? रुको गाइस मेरा हाथ छूट गया। आ यार कितना तेज इसने मेरे को पकड़ रखा था। फाइनली गाइस इसके हाथों से छूट गया। चलो चलो नीचे चलते हैं। एंड यार मेरे पास तो पैराशूट भी नहीं है। ओ my God, आराम से आराम से आराम से। गाइस इनके चार्ली चार्ली के चक्कर में मैं कहाँ फंस गया। SHINCHAN मुझे बचा ले यार।
Franklin भैया, Franklin भैया ये क्या हुआ आपको? SHINCHAN इससे बाहर मत जाओ। SHINCHAN तुमने बाहर क्यों पैर रख दिया? ये तो अनर्थ हो जाएगा। अरे यार Franklin भैया के सामने मेरे लिए कुछ भी नहीं है। अरे चार्ली को गुस्सा आ जाएगा, तुम गेम छोड़ के नहीं जा सकते ऐसे, मैंने तुम्हें पहले भी बताया था। अरे गेम गया बाहर में। गाइस मेरे लिए चार्ली चार्ली बड़ी चीज नहीं है। ये Franklin भैया को क्या हो गया है? अगल बगल तो कोई पेड़ भी नहीं है, ये गिर कैसे गए?
और ये उधर गए थे और पता नहीं अभी हवा से कहाँ गिरते हुए आए।
अच्छा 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 ऐसी बात है क्या? गाइस मुझे लगता है Franklin भैया को हॉस्पिटल लेके जाना चाहिए। आयरन मैन भैया और चॉप, आप लोग चार्ली चार्ली गेम को कंटिन्यू रखो, ठीक है? अरे यार तुम मुझे फंसा के मत जाओ। Charlie Charlie can we stop now? अरे SHINCHAN यहाँ तो नो का ऑप्शन आ रहा है। अरे यार हम लोग लगता है फंस जाएंगे। अरे आप खेलो ना, अब मैं क्या बताऊं, Franklin भैया भी तो जरूरी हैं। गाइस चाहे कुछ भी हो, पहले मैं जा रहा हूँ Franklin भैया को लेके हॉस्पिटल।
Franklin भैया, Franklin भैया उठो, अरे क्या हो गया?
अरे यार ये Franklin भैया को क्या हुआ? गाइस अगर आपको कुछ पता हो तो कमेंट करके जरूर बताना कि Franklin भैया को क्या हुआ था। पहले गाड़ी उठाता हूँ यार। एंड गाइस यहाँ पे मुझे भी ना कुछ अजीब सा फील हो रहा है, जब जब मैं चल रहा हूँ लगता है कोई हमें देख रहा है। पर यार ये बात मैंने Franklin भैया को नहीं बताया, और मैं Franklin भैया से ज़्यादा मैं ही डरता हूँ। पर पता नहीं क्यों मैं इस हॉन्टेड हाउस की तरफ आ गया। काफ़ी गलत किया मैंने, पर जो हुआ सो हुआ। पर अभी यहाँ का माहौल देख के मुझे ठीक नहीं लग रहा। और यहाँ तो आयरन मैन भैया चार्ली चार्ली गेम खेल रहे हैं। Charlie Charlie can we stop now please? अरे यार ये बार बार नो में क्यों आ रहा है? अरे आप गेम खेलते रहो। एक काम करता हूँ गाइज, चॉप और आयरन मैन भैया यहीं रहेंगे, मैं चला Franklin भैया को लेके हॉस्पिटल। अरे गेट खोल के इनको पहले अंदर डाल। आजा चॉप मेरी हेल्प कर।
अरे हाँ हाँ।
फाइनली गाइज Franklin भैया को मैंने अंदर कर दिया है, अंदर आराम से बैठे हैं, मतलब सुला दिया है। अब मुझे लेके जाना पड़ेगा Franklin भैया को हॉस्पिटल। चलो गाइज चलते हैं यहाँ से। यार ये क्या हुआ, Franklin भैया आखिर में बेहोश कैसे हो गए और ये ऊपर से कहाँ गिरे, जबकि अगल बगल तो कोई पेड़ भी नहीं था। आखिर में ये सब क्या है? ये सब तो Franklin भैया ही बताएंगे। चलो आराम से चलते हैं। अरे ये क्या है? अरे ये सामने कौन आ रहा है गाइज? कोई दिख रहा है? अबे ये ये कौन था? छोड़ो गाइस जो भी हो मुझे क्या। अरे भाग SHINCHAN भाग, ये कौन आ गया बीच में? गाइस ऐसा लग रहा था जैसे कोई अजीब ही आदमी था, ना चेहरा दिखा उसका साफ ना कुछ, और गाड़ी भी स्पीड में थी। अभी मैं रोक के देखता तो क्या पता गाइस वो कोई चोर होता और मेरी गाड़ी चुरा लेता, इसलिए गाइस मैं रुका ही नहीं। चलो अब एक काम करते हैं, फटाफट यहाँ से जाते हैं हॉस्पिटल, जो कि काफ़ी काफ़ी दूर है। मेरे ख्याल से मुझे लगता है।
हम लोग सुबह तक तो पहुंच जाएंगे, क्योंकि यार हम लोग देखो गाइस घर से निकले थे और यहाँ पर रात को पहुंचे। अब रात को निकले हैं तो लगता है सुबह तक तो हॉस्पिटल पहुंच ही जाएंगे। चलो फ्रैंकल भैया को लेके जाना ही पड़ेगा हॉस्पिटल, क्योंकि आखिर में ये मेरे फ्रैंकल भैया जो हैं। चलो शिनचैन जल्दी चलाओ गाड़ी को, काफ़ी टाइम लग जाएगा यार, जल्दी जल्दी। ओ यार और कितना टाइम लगेगा? फाइनली गाइज लॉस सैंटोस के पास मैं पहुंचने वाला हूं, पर अभी भी दो घंटे लग जाएंगे। और मुझे लगता है आज के लिए बस हमें यहीं तक कंटिन्यू करना चाहिए। और फ्रैंकल भैया को मैं हॉस्पिटल लेके जाऊंगा और डॉक्टर क्या बताते हैं वो सभी आपको मालूम पता चलेगा सेकंड एपिसोड में। तो गाइज अगर आप लोग पार्ट टू देखना चाहते हो तो कमेंट में लिख दो part two, and guys like जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब भी करना। गाइज अगर आप लोग लाइक सब्सक्राइब करोगे तभी तो मुझे पता चलेगा कि आप लोग आगे देखना चाहते हो या नहीं। पर गाइज फ्रैंकल भैया को आखिर में क्या हुआ ये तो बहुत बड़ी मिस्ट्री है, और मुझे लगता है ये सारी चीज़ें फ्रैंकल भैया ही बता सकते हैं कि आखिर में उनको हुआ क्या है। लेकिन फ्रैंकल भैया जिस तरह गिरे थे ना, काफ़ी तेज़ लग रहा होगा यार। चलो गाइज मुझे लगता है अभी हम लोग वीडियो को यहीं तक एंड कर देते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही गाइज, मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में एंड देखते हैं फ्रैंकल भैया के साथ क्या होता है। अरे यार वहाँ तो आयरन मैन भैया और चॉप भी चार्ली चार्ली गेम खेल रहे हैं और चार्ली बार बार नो नो कह रहा है। चलो कोई नहीं, बिना ब्रेक किए गाइज मुझे लगता है यहाँ से जाना पड़ेगा हॉस्पिटल। तो बाय गाइज, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग यार।